आप सभी लोगों ने ये देखा होगा कि आप जब किसी रास्ते से गुजरते थे तो आप लोगों को बड़ी होर्डिंग, बड़ी बड़ी होर्डिंग दिखती होंगी, बड़े बड़े बोर्ड दिखते होंगे जिस पर लिखा रहता था कि युवाओं की धड़कन, गरीबों के मसीहा, महिलाओं का सम्मान और बच्चों की जान, इस तरह के कई मतलब आप समझ सकते हैं कि नारे लिखे जाते थे। लेकिन आप देखिए कि इस समय जब आप लोगों पर विपत्ति आई हुई है, जब आप समझिए कि सभी लोग एक तरह से बुरी तरह से प्रभावित हुए हैं, फिर चाहे कोई गरीब हो जिसकी आर्थिक स्थिति बुरी हो या फिर आप किसी भी व्यक्ति को ले लीजिए, तो आपकी मदद के लिए कोई नहीं आ रहा है। आप लोगों ने जिन्हें चुना था वो भी आज देख रहे हैं आप लोग कि किस तरह से आप लोगों को एक तरह से लापरवाही में झोंक कर खुद निकल गए वहां से। आप लोग नेताओं को क्यों, क्यों चुनते हैं? आप सरपंच हो, फिर चाहे आपका विधायक साहब हो, फिर चाहे आप लोग के लोकसभा सदस्य हो, या फिर बाकी आप लोग नगर पंचायत, नगर पालिका, नगर निगम या फिर किसी भी तरह के नेताओं को इसीलिए चुनते हैं कि आपकी विपद, आपके ऊपर जब भी समस्या खड़ी हो कोई, तो वो आपकी मदद करने के लिए आए। ऐसा नहीं है कि कई नेता आपने देखे होंगे कि अच्छा काम भी कर रहे हैं, कई लोगों के नाम लिए जा सकते हैं। लेकिन अभी आपने देखा है कि देखिए राज्य सरकारें हो या फिर आपकी केंद्र सरकार हो, सुप्रीम कोर्ट हो या हाई कोर्ट हो, कई बार फटकार लगा चुका है, कई संस्थाओं को भी फटकार लगा चुका है, कई नेताओं को भी फटकार लगा चुका है। और आपने अगर अंतर्राष्ट्रीय कोई न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो अंतर्राष्ट्रीय न्यूज़ चैनलों ने तो यहाँ तक कह दिया कि जो हमारे यहाँ हम लोग अंधभक्ति के नाम पर वोट देते हैं, जो हम लोग एक तरह से धर्म के नाम पर वोट देते हैं, और हमारे नेताओं की वजह से कोरोना की दूसरी लहर आई हुई है। और अधिकतर मामले में आप देखेंगे भी, और कई हमारे स्वास्थ्य मंत्री साहब हों या कहीं के मुख्यमंत्री कई जगह के, उन्होंने तो डायरेक्ट जनता को ही जिम्मेदार ठहरा दिया कि जनता के कारण ये दूसरी लहर आई हुई है। वो अपना पल्ला झाड़ चुके हैं। तो यही है कि जब भी हमारे देश में एक तरह से अच्छे काम होते हैं तो उसका श्रेय लेने के लिए हर कोई खड़ा रहता है, और जब भी कोई गलत काम होता है तो उसका श्रेय दूसरे पर डालने लगते हैं। समझ सकते हैं आप। चलिए, मुझे तो ये शांति मिली कम से कम कि इस आपदा में जो भी समस्या खड़ी हुई है इसका जिम्मेदार नेहरू या फिर गांधी या आप समझिए कि आज़ादी के पहले के नेताओं को जिम्मेदार नहीं ठहराया गया, वरना ये चाहते तो उस समय के नेताओं को भी जिम्मेदार ठहरा देते।
कुछ समय पहले आपने देखा होगा कि जब अंतर्राष्ट्रीय हस्तियां दिल्ली में जो इनके जो एक तरह से मोहल्ले क्लिनिक थे उनके लिए मेरे उन्हें देखने के लिए आए थे, तब आपने देखा है arvind kejriwal साहब बड़ी बाही बाही लूट रहे थे। ये स्कूल अच्छे काम किए हैं, इसमें कोई दोहरा नहीं है, लेकिन अभी आपने देखा है कि कुछ गलत हो रहा है दिल्ली में तो उसके केंद्र उसके लिए केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहरा दिया जा रहा है। और है केंद्र सरकार को आप जिम्मेदार ठहरा सकते हैं, लेकिन आपको भी तो कुछ जिम्मेदारियां लेने होंगी कि आप सभी जिम्मेदारियों से भाग जाएंगे। तो बड़ा अच्छा आर्टिकल लिखा हुआ है, आप लोग पढ़िए। आपकी एक तरह से इस तरह के आर्टिकल लिखे जाते हैं तो आपकी सोच एक तरह से विकसित होती है। और क्या होता है कि इस तरह अगर आप लोग कभी कहीं बहस कर रहे हैं, किसी से तर्क कर रहे हैं, तो आपका पढ़ पड़ला भारी रहेगा एक तरह से, ठीक है। बेबाक बोल। आपदा और महामारी का वह समय होता है जब सरकारों की अपील परीक्षा होती है, असली परीक्षा होती है, आपके नेताओं की असली परीक्षा होती है। सीधी सी बात, आप लोग इस तरह से इस उदाहरण को ले सकते हैं। आपने देखा होगा कि आपके अच्छे दिन चल रहे हैं, आप लोग मजबूती से खड़े हुए हैं, तो आपके साथ देने वाले हजार लोग होते हैं, लेकिन असली रिश्तों की तभी मालूम चलता है कि कौन हमारा है कौन पराया है, जब हमारे ऊपर कोई मुसीबत आती है। वो कहते हैं ना कि मुसीबत में एक अच्छाई होती है कि अपने रह जाते हो, जो अपने नहीं होते वो पराये छोड़ के चले जाते हैं। तो ये भी वही है कि नेताओं की असली परीक्षा हो रही है कि कौन जनता का हमदर्दी है और कौन जनता के लिए एक तरह से अपनी वोट बैंक के लिए काम करता है। जब तक सब कुछ ठीक चलता रहता है तो उस उस स्वतः ही श्रेय हर सरकार अपने नाम करती है, यानी कि वाहवाही लूटती रहती है। लेकिन आप देखेंगे संकट के समय अपनी जिम्मेदारियों की अर्थी दूसरे के अंधे कंधे पर रख देने वाले नेताओं से क्या उम्मीद की जा सकती है। आप समझ रहे हैं कि अगर कोई गलती हुई तो उसका दूसरे को जिम्मेदार ठहरा दो, और कोई अच्छा हो रहा है तो उसका जिम्मेदार खुद बन जाओ, मतलब उसका श्रेय खुद ले लो। जब देश की राजधानी अंतिम संस्कार स्थलों पर शवों की अर्थी कतार को लेकर सवालों के घेरे में थी, तो उस वक्त दिल्ली के मुख्यमंत्री केंद्र के साथ बैठक के खास हिस्से का प्रसारण कर अपनी कमीज सबसे साफ सफेद साबित करने की कोशिश करते हैं। और दिल्ली में ऑक्सीजन और दवाओं की कालाबाजारी बाजारी से लेकर अस्पताल के लिए दर दर भटकते लोगों के लिए अगर कोई एक जिम्मेदार नहीं है तो वो केजरीवाल सरकार। दिल्ली में शमशान की कतार में लगे मुर्दों के मुर्दों को जब कंधा देने वाले चार लोग भी मुश्किल से मिल रहे थे, तब केजरीवाल सरकार की अपनी छवि निर्माण की कोशिशों पर सवाल उठता। बेबाक बोल। आप समझिए कि अगर कुछ हो रहा है दिल्ली में तो इसका श्रेय लूटने में आप कुछ कमी नहीं छोड़ रहे, और जब गलत हो रहा है तो आपने केंद्र सरकार को जिम्मेदार ठहरा दिया। मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूं, और इनका लेखक का जो भी है, इनका ये कहने का उद्देश्य बिल्कुल नहीं है कि ये केंद्र सरकार को सपोर्ट कर रहे हैं।
ये केवल वो उसके मतलब बता रहे हैं कि नेताओं का ये हाल बना हुआ है। कंधार्थी, ये आर्टिकल आपका मुकेश भारद्वाज साहब के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। राइटर वैसे जरूरी नहीं है, लेकिन आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। तो मरीज का नाम डॉक्टर, उम्र 55 साल, ढाई दशक से से मरीजों की जान बचा रहे थे, लेकिन कोरोना से पीड़ित होने के बाद इन्हें अस्पताल में जगह नहीं मिली है। आप समझिए कि इतने लंबे समय से एक तरह से ये दूसरों की मदद कर रहे थे, जब उनकी मदद की बारी आई या टाइम आया तो उनके लिए मदद नहीं मिल पा रही है। और आप समझिए कि इतने मतलब इस तरह के व्यक्तियों को अगर बेड की सुविधा नहीं मिलती है, हॉस्पिटल में नहीं सुविधा मिल पा रही है, तो आम व्यक्ति को क्या स्थिति होगी आप बेहतर समझ सकते हैं। देश की राजधानी दिल्ली में जब चिकित्सक अस्पताल में इलाज मिले बिना मर रहे हैं, तो आम लोगों की हालत अंतिम संस्कार स्थल पर रखे शवों की लंबी कतार बता रही है। और आप आराम से इन बातों को समझ भी सकते हैं। आप देखेंगे आज़ादी के बाद हमने ऐसे मंजर पहली बार देखा है कि जब शमशान गृह पूरी रात धधक रहे हैं और पार्क में भी शवदाह के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। आप देखिए आज़ादी के बाद आप लोग देखिए ऐसी कभी कोई परिस्थिति नहीं मिली हुई है कि शमशान भी में लाशें जमाने जलाने के लिए भी कम पड़ जाए, उनका अंतिम संस्कार करने भी कम पड़ जाए, मतलब जगह भी कम पड़ जाए। आप समझ सकते हैं कितना खतरनाक मंजर है। और पार्क में भी शवदाह के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। और कई जगह तो आप देख रहे हैं कि जहाँ पशुओं का अंतिम संस्कार किया जाता था या उन्हें एक तरह से डाला जाता था, वहाँ भी लोगों की एक तरह से अंतिम संस्कार किया जा रहा है। देश की राजधानी में महामारी के इस भयावह दौर में अचानक एक वीडियो फुटेज सामने आ जाता है, जिसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal केंद्र के सामने हाथ जोड़कर ऑक्सीजन देने की विनती कर रहे थे। और इसे आप समझिए कि एक तरह से राजनीति आप लोग कह सकते हैं कि मतलब बता रहे थे कि जनता से देखिए हम लोग आपके लिए लड़ रहे हैं। अच्छा है गलत है अपनी जगह है, लेकिन ठीक है चलिए मान लीजिए आपने ठीक किया। जब इस बैठक को सार्वजनिक करने का केंद्र की ओर से आपत्ति जताई गई तो केजरीवाल और उसके विभाग ने फौरी मा-, तुरंत माफी भी मांग ली। खैर केजरीवाल अपनी छवि चमकाने के लिए के बाद माफी मांगो आंदोलन पहले भी करते रहे हैं। और आप समझ सकते हैं कि देखिए दोनों तरफ से तालियां बजाई जा रही हैं, जनता त्रासदी झेल रही है। आप समझ सकते हैं कि कैसा प्रोटोकॉल, आपने कोई प्रोटोकॉल का पालन किया है? समझ रहे हैं आप लोग? चलिए खैर छोड़िए इन बातों को, कोई रखा भी नहीं है ना।
दिल्ली में सरकार बनाने के पहले क्रांतिकारी छवि बनाने के लिए arvind kejriwal ने कांग्रेस से लेकर भाजपा नेताओं पर बहुत सख्त आरोप भी लगाए थे, इसे आप लोगों ने भी देखा होगा, ठीक है। और इन्हीं आरोपों के कारण जनता उनकी मुरीद हुई और उन्हें कांग्रेस भाजपा के विकल्प के तौर पर चुना था। लेकिन सरकार बनने और छवि बनने के बाद उन्होंने कई मामलों में आराम से माफी मांग मांग मानहानि के मामले को आसानी से खत्म किया है। मैं बिल्कुल ये बात ना तो लेखक कर रहे हैं, ये ना ही अभी की बात कर रहा हूँ, वरना arvind kejriwal के कई काम हैं जिन्हें आप लोग देख सकते हैं। हॉस्पिटल, इनके जो मोहल्ला क्लिनिक थे, या फिर आप समझ सकते हैं कि जो स्वास्थ्य व्यवस्था है में इनमें उन्हें काफ़ी काम किए हुए थे। शिक्षा के स्तर पर ले लीजिए आप लोग, बिजली पानी की व्यवस्था देख लीजिए आप लोग। लेकिन अभी वो मेडि वो एक तरह से मोहल्ला क्लिनिक क्लिनिक गए कहाँ हैं, उनकी बात हो रही है। जब देश की राजधानी महामारी के सबसे सबसे बीभत्स यानी कि बुरे रूप में सरकारी व्यवस्था का मुर्दा प्रसारण कर रही थी, तभी केजरीवाल केंद्र और मंत्रियों की बैठक की सिर्फ उस हिस्से का प्रसारण करते हैं जिसमें वे और सिर्फ वे जनता की फिक्र करते नजर आए हैं। और भारत एक संघीय व्यवस्था के तहत चलता है। ऐसे समय में आप देखेंगे केंद्र पर तो सवाल सबसे पहले उठते ही हैं और हम सब उठाते भी हैं और उठने भी चाहिए, लेकिन राज्यों के अगुवा अगुवा की भूमिका को भी सवालों के घेरे में लाने की जरूरत है। केजरीवाल जी दिल्ली की सारी अच्छाइयों का श्रेय खुद ले अपनी नाकामी को केंद्र के मत्थे में मढ़ने में हुनर हासिल कर चुके हैं। चलिए आप भाजपा शासित राज्यों की बात ना भी करिए तो केरल और उड़ीसा का उदाहरण तो देखिए। केरल में आप देखेंगे केंद्रीय सत्ता के विपरीत विचारधारा की सरकार है, लेकिन वह आप देखेंगे कोरोना पर अच्छा सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर चुकी है। उड़ीसा ने भी आप देखेंगे अच्छा काम किया है और काफ़ी कंट्रोल भी कर रही है। आप देख रहे हैं उड़ीसा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक उन मुख्यमंत्रियों में से एक हैं जो केंद्र से उतना सहयोग कर, कर उतना सहयोग करते हैं जितना उनके राज्य की जनता के लिए जरूरी है। और आप वो ज़्यादा डिपेंड भी नहीं रहते हैं, जब कोई मुसीबत ज़्यादा ही आ जाती है तभी बात करते हैं। और आप देखेंगे समय आने पर राज्यों के अधिकार को लेकर अपनी आवाज़ भी बुलंद करते हैं। और आज उड़ीसा जैसा कम संसाधनों वाला राज्य कोरोना से निपटने निपटने में तुलनात्मक रूप से बेहतर है, तो इसलिए कि वहाँ के मुख्यमंत्री जनता के लिए काम कर रहे हैं और अपनी छवि चमकाने के लिए नहीं। यानी कि इस तरह के नेताओं की हमें इस समय इस समस्या में आप लोगों को समझिए निपटने के लिए इस तरह के नेता चाहिए थे। महामारी की दूसरी लहर ने दिल्ली की ध्वस्त व्यवस्था की असलियत सामने रख दी है। जब तक व्यवस्था चल रही होती है तब तक उसका श्रेय लेना आसान होता है और इस बात को आप समझिए कि हमारे नेता आराम से जानते भी हैं। लेकिन आप देखते हैं असल परीक्षा संकट के समय होती है। महामारी वैसा ही संकट है जिसके लिए बाजार पर आधारित व्यवस्था और सरकार कभी तैयार नहीं होती है। बाजार को तो मुनाफा चाहिए होता है, इसलिए लोकतांत्रिक सरकारों की जिम्मेदारी होती है कि वह पंचायत से लेकर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तक को दुरुस्त करें। और आप समझिए, एक हमारे देश में बड़ा एक मतलब से आप कह सकते हैं कि बड़ी भयानक स्थिति है कि जब तक कोई घटना दो चार हजार लोगों को लेकर ना डूबे तब तक हम लोग उसके प्रति जागरूक भी नहीं होते हैं। समझ रहे हैं आप लोग? हमें मालूम था कि दूसरी लहर आएगी, फिर भी हम लोग तैयार नहीं थे। हम लोगों ने हॉस्पिटलों की स्थिति उस नहीं सुधारी थी। हम लोगों ने एक तरह से आप कह सकते हैं कि जो भी वैक्सीनेशन की बात हो या फिर आपकी ऑक्सीजन भंडारण की बात हो या और भी दवाइयों के भंडारण की बात हो, उत्पादन की बात हो, हम लोगों ने कुछ नहीं किया। हम लोग आराम से एक तरह से बैठ गए, ठीक है। और यहाँ हम उस समय की को भी याद कर सकते हैं जब आम आदमी पार्टी ने मोहल्ला क्लिनिक का दुनिया भर में प्रचार करने में अपनी पूरी ताकत लगा दी थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन के साथ कई संस्थाएं तारीफ करके गई थी, लेकिन शुरुआती प्रचार के बाद से के बाद आपने आपने उन मोहल्ला क्लिनिकों के साथ क्या किया? आज महामारी के समय उसके योगदान का उल्लेख हम क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि सरकार का मकसद जन स्वास्थ्य नहीं, अपनी छवि बनाने का स्वांग भर था। आम आदमी पार्टी ने मोहल्ला क्लिनिक और शिक्षा के मुद्दे पर काफी भुनाया भी था और महामारी के समय में दिल्ली सरकारी स्कूलों के हाल पर चर्चा फिर कभी। अभी तो सीधा सवाल यह है कि कहाँ गई वह स्वास्थ्य सुविधा जिसका हर दीवार पर कीमती प्रचार था। और संकट के समय ही पता चलता है कि आपने जो निर्मित किया है वह कितना खरा उतर रहा है। संकट के समय ही यह भी बात समझ आती है कि राजनीतिक नेतृत्व अपनी नाकामी को कितना कबूल कर पाता है, अपनी कमियों को खुद खुद कितना इंगित कर पाता है। और देखिए, यही व्यवस्था जो इस तरह के शब्द केजरीवाल के लिए उपयोग हो रहे हैं, इनको बाकी आप राज्यों में भी जहां भी आप लोगों ने जिन्हें भी चुना है उन पर भी लागू करिए, ठीक है। और इनसे बेहतर आप समझिए कि इनसे ज़्यादा उन्हें बुरा कहिए कि वो कहाँ थे, ठीक है। और ये आर्टिकल लिखने का उद्देश्य इनका मुझे लगता है ऐसा कि केवल arvind kejriwal टारगेट नहीं है, arvind kejriwal के तो टारगेट है ही, लेकिन साथ में आपके नेताओं का एक तरह से चरित्र बताया भी जा रहा है। जब तक आप अपनी कमियों को कबूलते नहीं हैं तब तक कोई कंधा खोजते हैं जिम्मेदारी से पल्ला झाड़ने के लिए। और केजरीवाल इसके लिए केंद्र को स्थायी कंधा बना ही लिए, लिया था, लेकिन इस बार जब मुर्दों को कंधा देने का वक्त था तो केजरीवाल ने उसके लिए भी अपना कंधा नहीं दिया। वर्तमान संकट के लिए पहले ही आगाह कर दिया गया था। और इतने समय में आप देखेंगे केंद्र हो या फिर आपका राज्य, ये सभी अपनी कमियों को पहचानते हुए राष्ट्रीय संसाधन का समुचित इस्तेमाल करने, नियंत्रित करने और उसे बढ़ाने पर काम काम कर सकते थे। लेकिन आप देखें कि दिल्ली सरकार इस पर कैसे आंख मूंद रही और इसका उदाहरण ऑक्सीजन की कमी से टूटती सांसें दिख रही हैं। और आप समझ सकते हैं कि दिल्ली को छोड़िए आप लोग, बाकी राज्यों में भी आपने यही स्थिति बनी हुई है। तो मैं बार बार बोल रहा हूं कि आप अगर arvind kejriwal के समर्थक होंगे तो आपको लगेगा कि arvind kejriwal की बुराई की जा रही है, लेकिन आप समझ सकते हैं कि सभी के बारे में यही स्थिति बनी हुई है आपके नेताओं की कि आप लोगों ने कहीं नहीं सीखा है, हम लोगों ने भी नहीं सीखा है। आपने देखा एक लहर खत्म हुई, दूसरी में हम लोग मस्ती करने लगे, हम लोगों ने सभी सुरक्षित जो भी उपकरण थे सब त्याग दिए, हम लोग बिना मास्क के बाहर जाने लगे। ठीक है, महामारी से हुई मौतों की ऊंचाई पर पहुंचने पर भी दिल्ली सरकार ऑक्सीजन पर परिवहन और कालाबाजी कालाबाजारी के रोकने के मसले पर आंख मूंदे रही और उसे लगा कि ये सभी मौत केंद्र के खाते में अब जानी जानी है। ऑक्सीजन पर हाहाकार मचने के बाद आम आदमी पार्टी की सरकार ने ऐसी छवि बनाई कि इसकी सारी भूमिका केंद्र की है। आपके अगुआ को इंतजार था और उस मौके का जब वह जनता के सामने हाथ जोड़कर अपनी साफ सुथरी छवि पेश कर देते, और उन्होंने ऐसा किया भी है। इतनी बड़ी आपदा के समय जहां सभी सरकारों को मिलजुल कर सकारात्मक माहौल बनाना चाहिए, साझेदार और भागीदारी की बात करनी चाहिए, वहीं केजरीवाल अलग होकर अपनी कमीज को सबसे सफेद दिखाने में जुट जाते हैं। और आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि एक और आपके मन में सवाल आता रहता है कि नेता सफ़ेद कपड़ा पहन क्यों पहनते हैं। देखिए, सफ़ेद कपड़ा पहनने का मतलब होता है कि कोई दाग नहीं लगा हुआ है हमारे चरित्र पर, बड़े हम साफ सुथरे हैं। लेकिन आजकल आप तो देख रहे होंगे कि जो हजारों हत्यारे हैं, हजारों लोगों के, जो डकैत हैं, जो बलात्कारी हैं, वो भी सफ़ेद कपड़े पहन रहे हैं। तो आज की देखिए अलग बात हो गई है। जिस जिस दिल्ली सरकार के कागजी स्वास्थ्य बजट को दुनिया भर में प्रशंसा मिली, वह आपदा के समय बस अपने प्रचार प्रसार में मशगूल रही। इसी के तहत आप देखेंगे बैठक का सीधा प्रसारण जनता को दिखाते हुए कहा कि हम तो ऑक्सीजन मांग रहे हैं और केंद्र दे नहीं रहा है। जब केंद्र की ओर से कहा गया कि हम तो ऑक्सीजन दे रहे हैं और उनके पास परिवहन और वितरण के साधन नहीं है, तो फिर वही सब कि हमें हरियाणा नहीं सहयोग कर रहा है, हम तो विदेश से मंगवा रहे हैं। ऐसे ही गंभीर समय में आप देखेंगे केजरीवाल जिस तरह से अंग आगंभीर होकर अपनी छवि बनाने के लिए दूसरों का कंधा तलाश रहे थे, उस समय दिल्ली में मर रहे लोगों की भी लोग भी सोच रहे होंगे कि ये हमें क्या कंधा देंगे। कंधे की जरूरत मुर्दों को होती है और केजरीवाल सरकार आपदा के समय जिंदा होती तो जिम्मेदारियों की अर्थी उठाने के लिए केंद्र का धंधा कंधा ना खोजती। और आप समझ सकते हैं, एक तो याद रखिए कि ये उसी पर को मालूम चलता है जिस परिवार से कोई सदस्य जाता है। और दिल्ली की जनता ने arvind kejriwal को एक विकल्प के रूप में चुना था।
आपने देखा होगा कि कांग्रेस और बीजेपी को हटाने का उनका उद्देश्य यही था कि कम से कम एक अच्छा बंदा मिला हुआ है और काफ़ी अच्छे काम भी किए हुए थे, इसमें कोई दोहरा नहीं है। बाकी राज्यों से अगर आप कर, कर बात करें तो दिल्ली ने काफ़ी अच्छा काम किया हुआ है, कोरोना में भी काम किया हुआ है। लेकिन यहाँ हो रही है कि श्रेय लेने की और एक तरह से जिम्मेदारियों की बात चल रही है, इसलिए arvind kejriwal की एक तरह से बुराई की जा रही है। ठीक है, बाकी आपके नेताओं का, हर नेताओं का लगभग यही हाल है। ठीक है, चलिए देखते रहिए, अपना ख्याल भी रखिए अच्छे से।